हेलो नमस्कार, कैसे हो सभी भावी शिक्षक? I think सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे और आपके अपकमिंग एग्जाम 2nd grade science 2023-24 की वैकेंसी के लिए बहुत जबरदस्त लाजवाब तरीके से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी होगी, नहीं किया तो अभी से स्टार्ट कर दीजिएगा। आज की जो ये कंप्लीट वीडियो है, जैसा कि बाहर आप सभी ने थंबनेल में देखा होगा कि सिलेबस के रिगार्डिंग कंप्लीट डिस्कशन आज हम करने वाले स्टूडेंट्स। और फर्स्ट टाइम हमारे इस यूट्यूब चैनल Gs Planet Institute से आप लोग जुड़े हो तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करके, ताकि अपकमिंग हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी स्टूडेंट्स के पास सबसे पहले देखने को मिले। लो जी, आज हम बिल्कुल डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं पूरा आरपीएससी के 2nd grade science के सिलेबस का, ठीक है, जो आपके 2nd grade teacher की पोस्ट के लिए होने वाला है, सेकेंडरी एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर साइंस वाले सिलेबस का, पेपर सेकंड का। Okay students, let's start. Okay, सबसे पहले मैं बताऊं कि आपका exam pattern क्या होता है। Exam pattern पेपर फर्स्ट है जिसके अंदर 100 क्वेश्चंस आएंगे 200 मार्क्स के, और आपका पेपर सेकंड होगा डियर स्टूडेंट्स, उसमें आपके 150 क्वेश्चंस आएंगे 300 मार्क्स के। ओके, और फिर भी किसी स्टूडेंट्स को कोई हेल्प चाहिए, इसकी पीडीएफ चाहिए, या तो आप Gs Planet Institute का टेलीग्राम का लिंक दे रखा है उसमें मैं डाल दूंगा, फिर भी नहीं मिल पा रही है तो 9352467071 आपको इस बार जबरदस्त लाजवाब तरीके से प्रिपरेशन करनी है तो यहां से आप लोग जुड़ सकते हो students. Now focus on this syllabus. Okay, और प्रिपरेशन करना चाहते हो तो साइंस का बैच स्टार्ट हो चुका है। फिजिक्स आपको दीपक सर, केमिस्ट्री नैन्स और बायो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। 1999 में बैच की बात लास्ट में करेंगे, सिलेबस पर आते हैं। ये स्टूडेंट्स आपके में क्या आता है, सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी और ग्रेजुएशन बेसिस का सिलेबस आता है, ठीक है। अब सबसे पहले हम बात करें सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी। अभी जैसे 2022 वाला, 2022-23 वाला जो पेपर हुआ था ना बेटा, उसके अंदर तो मैक्सिमम या तो इलेवन ट्वेल्थ के क्वेश्चंस थे या फिर ग्रेजुएशन वाले क्वेश्चंस थे, मतलब ग्रेजुएशन का मैक्सिमम पोर्शन दे दिया था, ठीक है। तो हम एक एक जो सिलेबस का बिंदु है उसको हम लोग डिस्कस करते हैं बहुत अच्छे तरीके से, स्टूडेंट्स फोकस कीजिएगा। सबसे पहले अगर हम बात करें बायोलॉजी की, तो बायोलॉजी में ट्वेल्थ, इलेवन ट्वेल्थ लेवल का जो चैप्टर आता है सेल एंड मॉलिक्यूलर बायोलॉजी। आप क्या करना स्टूडेंट्स, इस सिलेबस की पीडीएफ निकाल लेना। आप जब भी कोई चैप्टर पढ़ो ना, जैसे आपने सेल चैप्टर कंप्लीट कर लिया, अब सेल चैप्टर कंप्लीट करने के बाद आप इन बिंदुओं को जरूर देखना। जैसे मैंने पढ़ा है, अगर बाई लक मेरे से कोई पॉइंट मिस हो गया, सर आपने नहीं पढ़ा है, तो आप मुझे बोलो, या किसी और टीचर से जहां से आप लोग पढ़ रहे हो उनको बोलो कि सर ये पॉइंट जरूर करवाए, क्योंकि सिलेबस से बाहर क्वेश्चन नहीं जाता। बट सिलेबस का हमें ये बिंदु पता होना चाहिए कि सेल के अंदर जैसे structure and function of cell, cell organelles आती है, न्यूक्लिक एसिड आएगा, डीएनए आरएनए। अब ये डीएनए आरएनए यहां पढ़ लो या मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में पढ़ लो, सेंट्रल डॉगमा का कंसेप्ट अब यहां पढ़ लो या मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में, एटलीस्ट आपको पढ़ाया जाना चाहिए। अब मैं ये क्या करता हूं, अब इसमें दे दिया सेल बायोलॉजी, तो सेल का तो ये बेसिक दे दिया, सेल की स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। अब यहां पर दे दिया सेल ऑर्गेनेली सारी आ गई इसके अंदर जितनी भी है उसके अंदर।
ऐसे ही अगर हम बात करें मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में DNA, RNA, central dogma, structure, function of protein, carbohydrate and lipids, बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाया बेटा आपको, बहुत जबरदस्त तरीके से, ठीक है। जेनेटिक्स, जेनेटिक्स कंप्लीट आपकी ट्वेल्थ वाली जेनेटिक्स। उसके अलावा टैक्सोनॉमी जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दे रखा है, बट हमें इसके साथ साथ सिक्स्थ वाला किसने दिया, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये जो भी क्लासिफिकेशन है वो पढ़ने। उसके अलावा आपका दे रखा है characteristics of major phylum of animal kingdom. अब देखो ऐसे सेपरेट नाम नहीं लिखेगा, चैप्टर का हल्का सा नाम लिख दिया तो हमें पूरा चैप्टर तो पढ़ना पड़ेगा। अब एनिमल किंगडम दे दिया, प्रोटोजोआ से कोडेटा, अब इसमें सब कुछ ही तो आ गया ना, क्या स्किप किया है, ठीक है। अब प्लांट्स ग्रुप दे दिया तो प्लांट किंगडम दे दिया, एल्गी टू एंजियोस्पर्म्स, तो आप समझ पा रहे हो ना सिलेबस देखो किस तरीके से है। उसके बाद आता है dear students ecology and environmental biology. अब इकोलॉजी में इतना दे दिया तो कंप्लीट इकोलॉजी आ गई जो ट्वेल्थ के लास्ट के चार चैप्टर हैं वो, ठीक है, ट्वेल्थ के लास्ट के चार चैप्टर वो। बायोटेक्नोलॉजी आ गई, वो आपके इलेवंथ एंड ट्वेल्थ दोनों चैप्टर आ गए आपके, ठीक है। तो बायोटेक आ गई, ये भी ट्वेल्थ का चैप्टर है। तो आप देखते जाना आपके सामने सिलेबस। माइक्रोबायोलॉजी, अब माइक्रोबायोलॉजी के अंदर eukaryota, prokaryota, virus, bacteria, mycoplasma, lichens, मतलब वायरस के बारे में, बैक्टीरिया के बारे में, माइकोप्लाज्मा के बारे में, लाइकेंस के बारे में स्टडी, और इनसे होने वाली डिजीज के बारे में स्टडी हम किसमें पढ़ते हैं स्टूडेंट, माइक्रोबायोलॉजी में। Then after it plant morphology and anatomy. अब प्लांट मॉर्फोलॉजी आपका किसका चैप्टर है स्टूडेंट्स, ये है आपका इलेवेंथ क्लास का प्लांट मॉर्फोलॉजी, और एनाटॉमी ये भी इलेवेंथ क्लास का। मतलब आप देखो अभी आपको एनसीईआरटी लेनी ही पड़ेगी, पढ़ना होगा तो, क्योंकि उसमें सारे चैप्टर्स दे दिए। Okay, types of plant tissue, historical organisation of monocot, dicot root, stem, leaves, structure of flower, types of inflorescence, ये सारे आगे। उसके बाद स्टूडेंट्स वाटर रिलेशन आ गया आपका, प्लांट फिजियोलॉजी आ गई जिसके अंदर फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन आ गया। ओके, मूव ऑन। फिर एंजाइम, बायोमोलिक्यूल्स वाला चैप्टर दे दिया जिसके अंदर एंजाइम दे दिए, प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट जो आपका फिर दोबारा से प्लांट फिजियोलॉजी का, क्योंकि आपको अगर आपने पढ़ा है तो आप प्लांट्स हार्मोन्स भी कवर करोगे तो आपका पूरा का पूरा इलेवंथ का देते आ रहे। देखो इलेवंथ का फर्स्ट आ गया, सेकंड आ गया, थर्ड आ गया, फोर्थ आ गया, फिफ्थ आ गया, सारे चैप्टर आते जा रहे हैं, बट इसने नाम थोड़ा सा अलग रखा है। तो हम उन्हीं चैप्टर को कवर अप करना आना उसी एनसीईआरटी से, और उस चैप्टर को इतना डेप्थ में पढ़ना है क्योंकि आप नीट का एग्जाम नहीं दे रहे हो स्टूडेंट्स, आप दे रहे हो 2nd grade science का। तो 2nd grade science में आप ग्रेजुएशन को टच करते हो इस चैप्टर को डेप्थ में पढ़ो, ताकि एक बार पढ़ो फिर उसके क्वेश्चंस लगाओ, फिर उसके बाद उसकी थ्योरी जो टीचर पढ़ा रहा है उससे पढ़ो, ठीक है। फिर animal developmental biology, developmental biology में गैमेटोजेनेसिस हो गया, आपके किस तरीके से क्लीवेज की स्टेज होती है, मोरुला, ब्लास्टुला, गैस्ट्रुला वगैरह, ये सारी की सारी स्टेजेस आपको कवर अप करनी है।
और फिर आप treat evolution, human anatomy and physiology, ठीक है, और उसके अलावा ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज। देखो इसके अंदर मैंने लगभग लगभग मैंने 50% जो लेटेस्ट इस साल जो जनवरी में करवाया है वो डाल दिया, जनवरी से लेकर जून तक का सिलेबस डाल दिया हमने, जो लेटेस्ट पढ़ाया, पुराने वाले मेथड वाले नहीं डाले। उसके अलावा अब ये आगे जो 50% है पूरा का पूरा वो हम आपको लाइव पढ़ा रहे हैं इस बैच में, 2nd grade science वाले बैच में, जिसकी प्राइस बहुत कम रखी है लोगों ने, तो छः छः सात सात हजार रखी है, बट पैसा कमाना Gs Planet Institute का कभी मकसद नहीं रहा, इसलिए प्राइस केवल 1999 रुपये रखी है। तो आप आज ही से ज्वाइन करके अपनी तैयारी focus on 2nd grade science exam, ठीक है। इस बार आपको ग्रेजुएशन लेवल के चैप्टर्स को बहुत अच्छे तरीके से और कवर अप करवाने वाले हैं। ओके, अब आते हैं केमिस्ट्री के सिलेबस पर। सेकेंडरी सीनियर सेकेंडरी लेवल का एटॉमिक स्ट्रक्चर है पूरा का पूरा, नयन सर पढ़ा रहे हैं। Chemical bonding and molecular structure edit बेटा, अ, classification of elements and periodic table जो आ गई वो आ गया आपकी में, इक्विलिब्रियम आ गया, रिडॉक्स रिएक्शन आ गई, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कंप्लीट आ गई। तो जीओसी के नाम से सर ने करवाई, पहले बे-, बेसिक आप ये कवर करो, उसके बाद आप चैप्टर पे, जब आपका बेसिक कवर हो जाए तब आप इसके चैप्टर कवर करना शुरू करो। नयन सर ने आपको hydrocarbon, physical world and measurement, अब आ गया आपका फिजिक्स का। देखो एक मात्र ऐसा चैनल है सिलेबस ओरिएंटेड पढ़ाता है, आपके सिलेबस को लेते हुए हम चलते हैं। सिलेबस ये है, ये हमें कवर करवाना है। केमिस्ट्री का थोड़ा सिलेबस कम है, बायो का थोड़ा ज्यादा है बेटा, क्योंकि बायो में बॉटनी भी आ जाती है, जूलॉजी भी आ जाती है, दोनों पोर्शन आ जाते हैं। अब हाइड्रोकार्बन हो गया, फिजिकल वर्ल्ड मेजरमेंट, वेक्टर्स बिल्कुल बेसिक, तो अब ये आ गया तो यूनिट डायमेंशन आपको कवर करनी है, काइनेमेटिक्स, लॉ ऑफ मोशन, ये आपको इंजीनियर दीपक सर ने पढ़ाया, इतना बेहतरीन पढ़ाया, इस बार क्वेश्चन गलत नहीं हुए बच्चों के, ठीक है, जो Gs Planet Institute से पढ़ा था। Work, energy, power, rotational motion, friction, gravitation, property of matter और फ्लूइड डायनेमिक्स, अ, और इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म, रे ऑप्टिक्स। फिर भी अगर आप चाहते हो ना कि सर आप जैसे मैं बायो का एक स्पेशल बायोलॉजी का सिलेबस 2nd grade science के लिए सेपरेट वीडियो, दीपक सर की सेपरेट वीडियो, नयन सर की सेपरेट वीडियो 2nd grade को लेकर आपको इस चैनल के ऊपर मैं डाल दूँगा स्टूडेंट्स। ओके, अब अगले क्वेश्चन पे अब आते हैं ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड के। तो ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड की अगर हम बात करें तो अब आगे सेल एंड मॉलिक्यूलर बायोलॉजी। अब देखना पहले क्या था, सेल स्ट्रक्चर था, डीएनए आरएनए था, अब थोड़ा सा स्टैंडर्ड चेंज हो गया, अब आप आगे ग्रेजुएशन, अब सेल की साइकिल आ गई, mitosis, meiosis, their significance, chromatin organisation, DNA replication, transcription, translation, इनको डेप्थ में। तो मैंने जैसे मॉलिक्यूल कुछ चैप्टर ऐसे हैं जिसको मुझे अलग से पढ़ाने की जरूरत। अब ग्रेजुएशन वाला है, अब मैंने सेल पढ़ाया, सेल की मैंने 16 टू 17 वीडियोज बनाई, अब मैंने उसको इस तरीके से कवर किया कि आपको ग्रेजुएशन वाला अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी ऐसी पढ़ाई कि आपको ग्रेजुएशन का अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं। कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो अलग से पढ़ाने हैं, जैसे अब आपका ये जेनेटिक्स, ये एक में काम हो जाएगा, post Mendelian work, gene interaction, regulation of gene expression, prokaryotic linkage, crossing. अब ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपने ट्वेल्थ में कवर कर लिए। अब पोस्ट मेंडेलियन वर्क हुआ, इसको आपको थोड़ा सा अलग से ग्रेजुएशन वाले पोर्शन में, बाकी आप ये जो सारे के सारे जो पोर्शन कवर कर लेते हो वो इलेवन ट्वेल्थ में कवर कर लेते हो। एनिमल टैक्सोनॉमी में मेथड ऑफ टैक्सोनॉमी के collection, classification, character, animal kingdom of top class. अब ये आपको थोड़ा सा अलग से पढ़ाने की जरूरत है या पढ़ने की जरूरत है, ये मैं आपको अलग से पढ़ाऊंगा, समझ रहे हो बेटा। अब रिप्रेजेंटेटिव एनिमल्स जैसे लाइफ साइकिल हुई, एक्सटर्नल इंटरनल, अब फ्रॉग, कॉकरोच वगैरह एनसीईआरटी में है या पुरानी एनसीईआरटी के अंदर हमें जिनको हमें बहुत अच्छे से कवर करना है। टैक्सोनॉमी ऑफ एंजियोस्पर्म्स, ओके, ये आपको कवर करना है। उसके बाद ecology and environmental biology, biotech थोड़ा सा डेप्थ में लेवल में, cytogams, seed plants, plant anatomy, reproduction in plants, okay. Next water relation वही आ गया, प्लांट फिजियोलॉजी। बस इसमें क्या है, पॉइंट्स बढ़ जाते हैं, सी थ्री सी फोर साइकिल। आप एक काम करना, आप करना चैप्टर को उठाना, उसके बाद उसके सामने लिख देना उसके पॉइंट। देखो बेटा मेहनत तो करनी पड़ेगी, ठीक है, मुसीबतों से ही निखरती है शख्सियत यारो, जो चट्टानों से ना टकराए तो झरना किस काम का। तो इस चट्टान जो सिलेबस रूपी चट्टान है ना, इससे टकराना पड़ेगा, इसके लिए मेहनत तो आप लोगों को करनी पड़ेगी। आपको सिलेबस को पहले इसका निचोड़ निकालना पड़ेगा। जब तक आपको सिलेबस माइंड में सेट नहीं होगा, आप पढ़ने बैठ जाओ, कोई मतलब नहीं निकलेगा, समझ पा रहे हो। तो कभी भी आप किसी भी एग्जाम के अगर आप प्रिपरेशन करते हो, चाहे सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड किसी की, तो पहले आप उसके सिलेबस का निचोड़ निकालिएगा बेटा, ठीक है। उसके बाद plant growth and development, animal development biology, आपको फिर वो आ गया जिसके अंदर अब क्या आ गया, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन हुई, placenta regeneration, stem cells, teratology, animal cloning, test tube baby, fat maps, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है। पार्थेनोजेनेसिस, एजिंग। अब कई लोगों को पता है डाउट क्या हुआ, उन्होंने पढ़े ही नहीं ढंग से, उनको पढ़ाया नहीं गया। आपको मैं जो नोट्स दूंगा ना उसमें देखना लेवल क्या है, रियली में लेवल है ग्रेजुएशन वाला। डेवलपमेंटल बायोलॉजी करवाइए तो वो लेवल मेंटेन किया बेटा, तो आपको वो लेवल मेंटेन करना पड़ेगा, तब जाके आप सिलेक्शन की रेंज में आओगे। ऐसे आप सोचो कि तुरंत ही आपका सिलेक्शन नहीं बेटा, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी आप लोगों को। ओके, ह्यूमन फिजियोलॉजी। अब आते हैं आगे, इकोनॉमिकल जूलॉजी आ गई, जिसके अंदर आपको प्रोटोजोआ, एनालिडा, इंसेक्ट और मोलस्का, social life of bees and monkeys, इनके बारे में पता होना चाहिए। अब कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जैसे आपके number, ligands and their types, Werner's theory, IUPAC, ये है केमिस्ट्री का। Molecular structure, state of matters, okay, zeros group, S, P block, D block, F block, metals and metallurgy, non metals and their compound. ये कौन पढ़ा रहे हैं आपको? नयन सर जी, बहुत जबरदस्त तरीके से। केमिकल काइनेटिक्स, सॉल्यूशन और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, सरफेस केमिस्ट्री और रिएक्शन मैकेनिज्म, ये किसका पार्ट है? ये सेकंड ग्रेड साइंस के अंदर ग्रेजुएशन वाला पोर्शन जहां से क्वेश्चन बनते हैं। फिर स्पेक्ट्रोस्कोपी जो सबसे इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आते हैं इसमें अच्छे वाले, इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है आप लोगों को। Bio inorganic chemistry, biomolecules, polymers, chemistry in everyday life, mechanics, classical electrodynamics.
और अब आते हैं फिजिक्स के पोर्शन, जो ग्रेजुएशन वाला, wave optics, thermal, stationary physics, quantum mechanics and modern physics. आपको लगता है सिलेबस थोड़ा सा हल्का, लेकिन है नहीं। लेकिन अगर जब आप धीरे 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 कवर अप करने लगोगे तो कवर होगा, क्योंकि आपको तैयारी अभी से करनी पड़ेगी। लोग कहते हैं कि तीन महीने में तैयारी नहीं होती student, seven to eight month minimum देना होगा, क्योंकि आपको वो इलेवन ट्वेल्थ भी कवर अप करना है, आपको ग्रेजुएशन पोर्शन जो आप इतने सालों में पढ़ के आए उसको एट टू नाइन्थ मंथ में उसका निचोड़ कवर अप करना है, और उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। हम आपको मेहनत करवाएंगे, जी जान से मेहनत करवाने वाले हैं, बस आप साथ मत छोड़ना एग्जाम तक, ठीक है। अब टीचिंग मेथड, टीचिंग मेथड में definition and concept of science, nature of science, type of correlation in concept of relation with the other school subject, aims, objective of science, scientific method, scientific literacy, ये सारे basic basic principle of developing science, ये सारी चीजें आपको आती है टीचिंग मेथड में। फ्रेमवर्क आ गया, मेथड एंड अप्रोचेज आ गई, साइंस लेबोरेटरी या फिर आपके इवोल्यूशन कंसेप्ट, ये आपके बेसिक है। तो ये आपको मैंने पेपर पैटर्न बताया कि 300 मार्क्स आएंगे। अब आपका duration of question paper will be two hour thirty minute, बोले तो ढाई घंटे का आपका पेपर रहेगा, ठीक है बेटा। और उसके अलावा डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे, नेगेटिव मार्किंग होगी, ओके। और इंक्लूडेड में सारा का सारा ये आएगा बेसिक, मतलब सिक्स टू ट्वेल्थ, ट्वेल्थ में सिक्स सेवन का इतना नहीं पोर्शन आता, बट आपका टेंथ का, इलेवेंथ का, ट्वेल्थ का मैक्सिमम आता है। उसके बाद आपका ग्रेजुएशन वाला आता है, टीचिंग मेथड रिलेवेंट सब्जेक्ट से रिलेटेड। तो ये आपका सिलेबस था और इसकी आप लोग तैयारी करना चाहो ना तो ये आपके सामने बैच है 2nd grade science 2023-24 का फाउंडेशन बैच जो स्टार्ट हो चुका है। आप अपनी Gs Planet Institute की ऑनलाइन लर्निंग एप्लीकेशन से ले सकते हो। फिर भी आपके सामने नंबर है double nine to nine seven.